नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आज के सेसन में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं उत्तर प्रदेश का करंट अफेर जो की सितंबर मा का है और इसमें हम लोग जो है उत्तर प्रदेश के लगबग 70 ऐसे महतपूर तथे जो समसमाईक जिसेओं से जुड़े हुए हैं उसको पढ़ेंगे और साथ में ही हम ये भी देखते चलेंगे कि किस तथ्थ से यानि किस जो है न्यूस से कौन से फैक्ट ऐसे उसमें दिये हुए हैं जो आपके एक्जाम में डारेक्ट ली पूछे जा सकते हैं क्योंकि जब हम Current Affairs पढ़ते हैं तो हम निशित रूप से काफी लेंदी होता है कोई भी topic हमाई सामने आ जाता है लेकिन हमको उसमें ये भी देखना होता है कि हमारे exam point of view से कौन सा तर्थिस में ज्यादा महत्पूर्ण है कौन से चीज़े हमको याद रखना जरूरी है तो आगे बढ़ते हैं सबसे पहले अगर आप समीच्छा दिकारी सायक समीच्छा दिकारी exam की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे साथ जुड़कर एक बहतर और एक सटीक तैयारी कर सकते हैं सायक समीच्छा जिकारी का फॉर्म जल्दी आने वाला है नोटिविकेशन आने वाला है एक महीने के अंदर और एकजाम भी छे महीने के अंदर प्रस्तावित है अभी ये संभावित तिती है लेकिन निशित रूप से इतने ही समय में ये हो जाना चाहिए और अगर आप चाहत के अपनी पढ़ाई को start कर सकते हैं, इसमें हम लोग जो है video lectures देते हैं, syllabus के नुसार, सभी subjects के, सभी topics के, साथ में हम आपको PDF में notes प्रोवाइट कराते हैं, बिल्कुल comprehensive notes जो जिसके बाद आपको notes से notes बनाने की जरूवत नहीं है, वो अपने आप में जो है, ऐसा study material है, ऐसा content है, जो अपने आप में परिपूर है, और उसको पढ़के ही आप जो है, exam में अच्छे से 6 marks ला सकते हैं, और उसके अलावा test series और साथ में जो है, telegram group के माध्यम से guidance और regular वहाँ पर test और चलते रहते हैं, तो यह सब चीज़ें आपको जो है, course में मिलती हैं, बाकी आपके मन में और भी चीज़ें होंगी जिसके वारे में जानने के लिए, तो आप जो है, हमारे WhatsApp नमबर 9506742546 पर, जो है, ROARO foundation course लिख कर भेज़ दीजिए, prelims, mains, दोनों की साथ में तयारी आप कर सकते हैं, pre की अलग भी कर सकते हैं, mains की अलग भी कर सकते हैं, सारे आपसस आपके सामने हैं, बाकी सारी जानकारी आपको WhatsApp के माध्यम से ही मिल जाएगी, सुरुआत करते हैं, सबसे पहला आज जो है, हमारा, जो current affairs का topic है, या fact है, वो यह है, कि अभी NALSA, यानि की National Legal Service Authority की एक report आई है, जो कि जुसमें कई सारे और भी aspects है, लेकिन घरेलू हिंसा के मामलेप में जो है, यूपी के बारे में कुछ जो है, विसेस fact है, जो आपके exam point of view से important है, तो इसको आगे रखेंगे, तो घरेलू हिंसा कानून 2005 के तहट सरवाधिक मामले जो है, उत्तर प्रदेश में लंबित हैं, तो यह जो है, उत्तर प्रदेश के संबंध में है, जब से यह कानून लागू हुआ है, कब से लागू हुआ है, जुलाई 2005 से लागू हुआ है, और 2022 की जुलाई तक जो है, जो आकड़े इसमें रिपोर्ट में प्रस्तुत किये गए हैं, उसके अनुसार एक जुलाई 2022 तक उत्तर प्रदेश में 2,2880 मामले घरेलू हिंसा के दर्ज किये गए हैं, जिनमें 83,196 मामले 30 जून 2022 तक निप्टाए गए, लेकिन 1,19,684 मामले अभी लंबित हैं, तो कहने का केवल यह मतलब है, आपको यह याद रखना है, कि उत्तर प्रदेश में इस रिपोर्ट के अनुसार सरवाधिक घरेलू हिंसा के मामले लंबित हैं, जब से यह कानून बना है, तब से लेके जुलाई तक कि यह आकड़े हैं, आगे बढ़ते हैं, चिराउंजी, निश्चित रूप से आप लोग खाते हैं, चिराउंजी का तेल भी उसकिया जाता है, तो चिराउंजी की ब्यावसाई खेती कहीं पर सुरू होने जा रही उत्तर प्रदेश में, वो कहां पर है, प्रियाग राज में, जंगलों में अवैट कटान और भारी मात्रा में दोहन कारण चिराउंजी यह बिल्कुल बिलुपती के कगार पे है, अब इसकी खेती जो है बहुत जादा होती नहीं है, बहुत सीमित हो गई है, तो चिराउंजी की ब्यावसाई खेती में प्रियाग राज में सुरू करके इसको पुनर जीवित करने का प्रयास किया जा रहा है, बिज्ञानों ने अपनी हाइटेक नरसरी में देश के आठ राज्यों से चिराउंजी के बीजों में से बहतरीन जोन की पहचान कर उन्नक प्रजात के छे हजार पौधे तयार किये हैं, और व्यावसाई खेती के लिए पौधे देश बर के किसानों में बाटे भी जाएंगे, तो प्रयाग राज को यह उपलब्दी मिली है, जादा से जादा आपसे जिला पूछा जा सकता है कि कहां पर जो है, इक कामर्सियल स्केल पर यह खेती सुरू की जाएगी, आगे बढ काम ना भी याद रखें, तो कोई विसेश फरक नहीं पड़ता है, लेकिन आपको यह याद रखना है कि उत्तरप्रेश में कितनी नई नई नगर पंचायते बन गई हैं, तो चार नई नगर पंचायते बनी हैं, अलिगर नगर निगम एक पालिका परिसत वा, छे नगर पं क्या है, और फरुखाबाद की संकिसा है, तो इनको जो है नई नगर पंचायत के रूप में पहचान दे दी गई है, कायबनेट ने रिसीजन ले लिया गया है, बाकी जो है चीजें बहुत जादा महतपूर नहीं है, आप पढ़ना चाहें तो उसको जो है इस रोकर पढ़ स आपडो के अनुसार, अगस्त में देश में 8.3% बेरोजगारी दर रही है, वहीं पर अगर उत्तप देश की बात की जाए, तो राश्टी आउसत से काफी कम, यानि कितना कम? 3.9% जो है बेरोजगारी दर रही है, तो इनकंप्रीजन और देश के आउसत के हिसाब से जो है अवल आकड़ा है, जो उत्तप देश में देखा गया है, आगे बढ़ते हैं, कीट एवं रोग नियंतरन योजना को अभी हाल ही में सरकार ने मंजूरी दे दी है, इसमें क्या है? तो उत्तप देश सरकार ने कैबिनेट में डिसीजन लिया है, थोड़ा सा इसके बारे में इसके अंतरगत क्योंकि योजना है, तो योजना से जुड़े कोई भी जो है तत्य पूछे जाते हैं, इसके अंतरगत किसानों को रासायनी के उन जैव कीट रसायन रच्छा इकाई से अंदान दिया जाएगा, वही फसलों को सुरच्छित रखने के लिए जो है बखारी पर जो है 50% का अनुमान देने का प्रस्ताओ किया गया है, आगे बढ़ते हैं, अस्पतालों के साथ हिंद, अस्पतालों में अभी एक जो है नया डिसीजन लिया है यूपी गौर्नमेंट ने, कि जैसे अस्पतालों के नाम हिंदी में तो डिस्पले होते हैं, कई जगे इंगलिस में भी डिस्पले होते हैं, लेकिन हमारी दुती राजभासा क्या है, उर जो जित्ती भी राजभासाएं हैं तो पहली हिंदी है दूसरी जो है उर्दू है तो दोनों राजभासाओं में सभी अस्पतालों के सरकारी अस्पतालों के नाम डिस्पले अनिवारे रूप से किये जाएंगे आगे बढ़ते हैं उत्तपरेस में कूरे से CNG बनाने के लिए जो है बहुत तेजी से काम चल ला है इससे पहले भी जो है मैंने आपको जो है लास्ट लिक्टर में बताया था इसके बारे में तो उत्तपरेस की राजभानी लखनव में घरेलू कचरे से CNG बनाने की सुरुआत की जाएगी कूरे में मिलने वाले खराब खाद पदात जो ह जाएगा और प्रते एक दिन 300 तन कचरे से 20,000 किलो CNG बनेगी आगे बढ़ते हैं ड्रोन तकनीकी पे भी उत्तरपरेस में काम चल ला है जिसमें IIT कानपूर जो है अपनी अग्रणी भूमी का निभारा है और एक तरह से वो ड्रोन का प्रसिछन केंद्र भी जो है IIT और ITI संस्थानों में सिच्छागरन का रहे जो को प्रसिचन निदेशाले की ओ से चला जा रहे है दूल सिष्टम अग्ट्रेनिंग के तहरे ट्रेनिंग दिला रही है इसमें क्या-क्या सामिल है दूल सिष्टम में एवियेशन और ड्रोन टेक्नालोजी को भी आप सुनते रहते होंगे कि जो है ड्रोन से जो है दवाओं की डिलिवरी भी हो रही है कुरोना काल में भी एक्सपेरिमेंट हुआ रासन तक भी पहुंचाया गया पिज़ा डिलिवरी का इस सहरों में आपने सुना होगा तो ड्रोन टेकनोलजी एक भविस्य की टेकनोलजी है और इससे जो है निगरानी तंद्र तो हमारा मजबूत होगा ही लेकिन इससे डिलिवरी सिस्टम जो है ये भी हमारा स्ट्रॉंग होगा आगे बढ़ते हैं जिस पकार से देश में योजना आयोग को हटा के नीती आयोग बनाया गया है उसी तरह से उत्तर प्रदेश अपना स्वयम का नीती आयोग बनाएगा ये गोशना कर दी गई है और ये की इसलिए गई है क्योंकि जो दोजार 27 तक जो है उत्तर प्रदेश को जो है वन ट्रिलियन एकोनौमी बनाने की जो है प्रयास चल लहा है दोजा 27 का लच रखा गया है उसी के लिए ये नीती आयोग का ग नीतीयों को यानि पॉलसी को जो है मजबूत करने के लिए बनाएगा आगे बढ़ते हैं मोधी एड़र 820 सपने हुए आकार ये एक इंगलिस किताब है उसका हिंदी वर्जन है जिसका नाम दिया गया है मोधी एड़र 820 सपने हुए साकार तो चुकि इसका भी हाल ही में व जान लीजिए ये इसका भी मोचन हुआ है बारानसी में जो रुद्राच कन्वेंशन सेंटर है जो सबसे बड़ा कन्वेंशन सेंटर है वहां पर इसका जो है हिंदी संस्क्राण जिसका नाम ने अभी पढ़ा जो है इसका लोक जो है अनावरान या जो है इसका भी मोचन य योगी आदितेनात मुख्यमंत्री जी ने किया है, ये किताब क्या है इसके बारे में थोड़ा सा जान लिजिए, क्योंकि हो सकता ये ना पूछा जाए कि उद्गाटन किस ने किया, कहा किया, लेकिन किताब से जुड़ी चीजे पूछी आए, तो मोधी आइडरेक्ट 20 सपने नरेन मोधी के सब्ता में रहने के दो दसकों का पूरा विवरन देती है, अब इस पुस्तक में पीम मोधी के साथ काम करने वाले अमिस्सा, नरपेंद्र, मिश्र, अजीत, दोभाल, एस, जैसंकर द्वारा लिखे गए, बिभिन लेक हैं, उनका संग्रा ही किया गया है, और कई विशेसक इसमें और विशामिल है, इसकी तयार करने में पीवी संदू हैं, आमीनिस्ति पाठी हैं, अनुपम खेर हैं, देवी सेच्टी हैं, इनके भी लेक हैं, इसमें सामिल किये गए dividing की सामिल किये गए गया हैं, आगे बढ़ते हैं ODP योजना उत्रप्रदेश की एक flagship योजना है और जो एक सबसे बड़ा ब्राइंड बनके उभर के आ रही है और अब तो विदेशों में भी जो है इसने धू मचा रखी है तो ODP योजना ने प्रदेश के निरियात में भी अपनी अच्छी हिस्सेदारी अप्ताय कर ली है वाडिज मंत्राले के आकड़े जारी हुए उसके अंसार उत्रप्रदेश ने पिछले वित्वर्स में यानि एक्किस बाइस में एक क्लाक चप्पन हजार आठ सो सतानवे दस् रुपए थी तो आप देख सकते हैं लगभग लगभग जो है ये 75% के आसपास जो है इसका योगदान है और उससे पहले जो है वित्वर्स 2017-2018 में उत्रप्रदेश ने जब ODP स्कीम सुरू ही की थी तब जो है 58,523 करोन रुपए का निरियात किया था तो ये जो है लगाता बढ़ रहा है लगभग दुगना हो चुका है आगे बढ़ते हैं भारत दूर उत्पादन में दुनिया में नंबर वन है और उसमें सबसे अधिक हिस्सेदारी उत्तरप देश की है तो ये पहले से बढ़त बनी हुई थी जो अभी भी बनी हुई है अभी जो ताजा तो नेशनल करेंट अफेर्स में भी आप से पूछा जा सकता है 21 परसेंट जो है हिस्सेदारी इसको इस्पेसली पि आईवी ने पुब्लिस किया था तो ये भी आप लोग जान लिए कि पि आईवी जो है जो न्यूज इस्पेसली शर्कृलेट करता है पुब्लिस करता है वो जरूर exam point of view से महत्पूर हो जाती है और उत्तरपदेश as it is यानि नंबर वन पे है भारत में दूद उत्पादन में आगे बड़ते हैं उत्तरपदेश की एक बड़ी जन जाती है गोंड जन जाती इसको अंसूचित जन जाती में सामिल किया जाएगा तो दसकों से अधिकारों से वनचित उत्तरपदेश की गोंड जाती को अंसूचित जन जाती सामिल किया गया है पहले ये जाती में आती थी यानि SC में आती थी अब ये ST में इसको सामिल कर लिया है इसके साथ ही इनकी पांच उपजातियां कौन-कौन सी है ये आप से थोड़ा मातपूर्ण है इस तरह के फैक्ट कभी-कभी जो है जनर्रल जीके में पूछ लिया जाते हैं धुरिया, न जगे लगवग-लगवग Health ATM बन गए है और वहाँ पर बड़ी अच्छी सुविधा है आप वहाँ पर जाईए जो है अपना रेजिस्टेशन कराईए आपका Blood Test, BP Test, ECG और भी कई सारे टेस्ट हैं वो सब 15 मिनिट के अंदर वहाँ पर सबको हो जाता है तो बहुत अच्छी स होती है निसुल्क होती है लेकिन ये dedicated place बना दिया गया है कि आप उसमें जाएंगे तो आपकी जो है सारी जाचे जल्दी से जल्दी हो जाएंगी तो इसकी सुरुवात की गई है गोरखपुर से यही सबसे मातपूर है आप से पूछा जाता है कि उत्तरपरेस का पहला Health ATM कह पर प्रारम हुआ तो ये गोरखपुर में सुरू हुआ अब ये मसीन तीन से पाँच मिनट में ध्यान लखिएगा तीन से पाँच मिनट में 59 यानि 69 तरह की जाच करेगी और इसकी रिपोर्ट भी देदेगी सारी जाचे जिसमें निसुल्क है अगले तीन महीने के बीतर प पिट प्रोफाइल है डेंगू, मलेरिया, चिकुनगुनिया, HIV, TLC, DLC ये सब यहां पर बेवरांट दिया हुआ है बहुँ ज़्यादा डिटेल में जाने के आउशकता नहीं है आगे बढ़ते हैं उत्तरप्रेस में टाउंसिप के लिए सौ फिसदी FDI को मंजूरी तो ये ये अच्छा कदम है उत्तरप्रेस में निवेस बढ़ाने के लिए आप यहां पर टाउंसिप के लिए अगर कोई कंपनी या कोई प्रोजेक्ट सुरू करना चाहता है बाहर का विट्ती तो 100% FDI उसमें मंजूरी दे दी गई है FDI आप जानते ही है Foreign Direct Investment यानि प्रतेच विदेशी निवेस की अनमती मिल गई है इसके लावा एक और चूट दे दी गई है कि राज सरकार दवारा प्रस्तावित नई टाउंसिप नीति के तहर लाइसेंस लेने के बाद जमीन खरीदने वाले जो डेवलपर्स होंगे उनको स्टांप ड्यूटी में भी 50% का छूट दी जाएगी आगे बढ़ते हैं उत्तरपदेश में जो हेल्थ फैसलेटीज हैं इनकी जीयो टैगिंग शुरू होगी जीयो टैगिंग आजकल प्रिचलन में है जिससे कोई भी इसको मैप में आसानी से ढूड लिता है तो ये जीयो टैगिंग शुरू ह होगी और इसके लिए जो है सुरुवात कौन करा है उत्तरपदेश स्टेट मेटकल फैकल्टी जो उत्तरपदेश की जो है एक ऐसी सरकारी संस्था है जो सारे पैरामेडिकल कोर्सेच का संचालन करने के लिए उत्तरदाई होती है तो ये सभी पैरामेडिकल संस्थानों से जुड़े स्वास सुधाओं की जियो टैगे कराएगा करीब बारा सो पैरामेडिकल संस्थान के अस्पतालों में मानक के अनुसार सुधाय जी जा रही है या नहीं दी जा रही है इसका भी पता हसानी से चल सकेगा आगे बढ़ते हैं ग्राम में परेटन के लिए जिले चि नित कर लिए गए हैं बस यही आपको याद रखना है कितने अठारा जैसे अरबन परेटन होता है मानले यह आगरा का ताज महल है फेते पूर्सी करी है तो यह सब तो जो है मौनुमेंट्स हैं लेकिन अब एक नई सरकार्न योजनिया सुरू की है ग्राम परेटन ग्राम प बहुत दूर-दूर से देखा जब हाइवेज से निकलते हैं तो ऐसे लोग गाउं में जाएंगे वहाँ पर उनके वहने खाने सब व्योस्था होगी जो है एक आदस ग्राम कैसा होता यह सब देखेंगे और एक तरह के टूरिज्म है एडवेंचर वहाँ पर उनको जो है मि शुरू किया जाएगा तो इसके लिए जो है 18 जिलों को चिन्हित कर लिया गया है आगे बढ़ेंगे अब आगनबाडी केंद्रों को गोद लेंगे कौन जनप्रनिधी लोग और साथ में सरकारी अपसर गोद लेने कार्थ होता है कि वहाँ का खर्चे में जो है वो सही हो कर 24 रूप से चल रहा है या नहीं वो उनकी पर्सनल चिंता का विशे हो जाता है तो इससे क्या होता है इससे आम लोगों को फायदा होता है कि हाँ सब कुछ वहाँ ठीक ठाक चलने लगता है तो इसमें कुछ बहुत खास नहीं है एक दो कारिक्रम है जिनके बारे में आपका द्यान आतर्सित करना चाहूंगा कि आगनबाडी के इंदो की गुडवत्ता सुधार के लिए 6 वर्स तक की आयूक के बच्चों के लिए दुलार कारिक्रम सुरू किया गया आप से पूछा जा सकता है कि दुलार कारिक्रम क्या है तो आपको बताना होगा कि 6 वर्स तक के ब आप का भी सुवारम किया गया है ये भी मातपूर्ण हो सकते हैं सही ओग एप में क्या है इसके माध्यम से आगनमाडी कायकरम की निगरानी की जा सकेगी और बाल पिटारा आप में तीन से छे वर्स तक की आई के बच्चों की परवरिस्ट की जानकारी के साथ ही ईवर्स ईब के लिए बनी थी टीम नाइन जो है बनी थी कोरोना के समय में उसको कंट्रोल करने के लिए तो उसी तरह से जो है और नौ समितियां अलगअलग बनाई जाएंगी जो फरवरी में प्रस्तावित इंटरनेस्टनल ग्लोबल समिटी को जो है आयोजित करेगी उसकी निगरानी क तो प्रदेश सरकाद और प्रदेश में 10,000,000,000 रुपए का निवेस लाने का लच रखा गया है ध्यानके यह पूछा जा सकता है आपसे कि कितने लाग करोड रुपए का लच रखा गया है निवेस में तो 10,000,000,000 रुपए का निवेस रखा गया है इसके लिए Global Investors Summit के लिए टीम नाइन की तरज पर नौ समीतियां यानि नौ कमिटीज बनाई जाएगी और माहादर्शन समीत के अध्यच सोयम जो है मुख्यमंतरी होंगे वा कारिकारी समीत के अध्यच जो है मुख्य सच्यू होंगे साथ और नगरी निकायों का गठन हो गया है ये भी काइबिनेट ने भी डिसीजन लिया है तो प्रदेश सरकार ने एक नगर पाली का परिसद और छे नई नगर पंचायतों के गठन का निलने लिया गया है लेकिन अभी ये सब चीजें जो है अफिसिल वेब साइट पर अपडेट नहीं हुई है आगे जल्दी हो जाएंगी तो इसके साथ ही प्रदेश में अपकुल 762 नगरी ये निकाय हो गए है अर्बन बोडी हो गई है आजमगर की नगर पंचायत बिलदिया गंज की सीमा में 66 गामों को जोडते हुए उसे 33 रेडी की नगर पाली का परिशत के रूप में उच्चीक्रत किया गया है तो नगर पाली का परिशत जो है एक जो है बड़ी बाड़ी होती तो यार रखिएगा ये जो है आजमगर की है बसके अलावा बाकी और भी चीज़ें दी हुई है कि कहां कहां पर पंचायतों का गठन हुआ है तो वो इत्ता जादा यहां पर महकूर नहीं है आपके लिए सरसो की तीन प्रजातियों के बीज निसुल्क जो है सरकार के द्वारा बाटे जाएंगे मकसद क्या है मकसद वही है कि इन प्रजातियों की जो है मान्सून भी कमजोर रहा है तो उसके लिए 457.6 जीरो लाक रुपए भी स्विक्रित किये गए है प्रदेश सरकाद्वरा अल्पकालीन वा सामान सरसो सहित रागी के बीजों के मिनी किट निसुलक भी बाटने का निर्णाय लिया गया है अगे बढ़ेंगे उत्तर प्रदेश का पहला डिजिटल विभाग यह बहुत संभावित प्रस्न है तो आपको बताना होगा इसका उत्तर क्या है अभियोजन विभाग अभियोजन विभाग जो है उत्तर प्रदेश का पहला digital विभाग है जहां पर सारा काम काज जो है अब digitalize हो गया है computer क्रिप्ट हो गया है और e-prosecution portal पर उत्रपदेश देश में पहले e-prosecution portal क्या है मैंने पहले के lecture में बताया भी है e-prosecution portal वो है जहां पर जितने भी अभियोजन है जितने भी मुकद में चल लहे हैं उनकी जानकारी जो है computer में दर्ज कर दी है कोई भी जो है अब online उसको search करके देख सकता है तो इसको क्रियानवन के मामले में उत्रपदेश का पहला इस्थान है और उत्रपदेश को पुरुसकार भी इसमें दिया जा चुका है आगे बढ़ते हैं उत्रपदेश के पाँच जिलों को पीने के लिए गंगा जल की आपूर्ती की जाएगी गंगा जल की आपूर्ती का मतलब है कि गंगा कैनाल से गंगा नदी का पानी वहाँ पर भेजा जाएगा तो ये पाँच जिले कौन से हैं फिरोजाबाद, आगरा, मतुरा, बलिया और उन्नाओ इनको जल सक्ती मिशन के अंतरगत आने वाले दिनों में पेजल के रूप में गंगा जल उपलब्द कराएगा पाँच जिलों में से तीन जन्पदों जिन में से आगरा, मतुरा और फिरोजाबाद हैं इनमें निर्बाद, पेजल, आपूर्ती के लिए दोहरी विवस्था की जा रही है इन जिलों में अपर और लोवर गंगा कैनाल से गंगा जल की सप्लाई की जाएगी जबकि उन्नाओ और बलिया के गंगा किनारे के बसे होने के कारण यहां इंटेक वैल बनाकर सीधे गंगा जल की आपूर्ती की विवस्था रहेगी आगे बढ़ेंगे 1.21 लाख को एक दिन में नल कनेक्शन तो यह जो है कब हुआ है 17 सितंबर को प्रदेश सरकान ने रिकार्ड इस्थापित किया है कि एक ही दिन में 1.21 लाख लोगों को घरों में पेजल की आपूर्ती की है तो 17 सितंबर को हर घर नल योजना के तहत एक दिन में 20,821 ग्रामीर घरों को नल कनेक्शन प्रदान किया गया और ये जो है कब किया गया प्रदान मंतरी नरेन मोदी के जन दिन के आउशर पर आगे बढ़ते हैं मुख्यमंतरी एडवेंचर काईकरम उत्तरपदेश में सुरू किया जाएगा तो मुख्यमंतरी एडवेंचर अवाड सुरी काईकरम नहीं अवाड अवार्ड जो है यानि पुरुसकार दिया जाएगा तो जैसे केन सरकार एक अवार्ड देती है जिसका नाम है टेंजिंग नौरगे एक परवातरो ही हैं इनके नाम पर ये अवार्ड सुरू किया गया था उसी की तरज पर मुखवंत्री एडवेंचर अवार्ड दिया तो आपसे धन्रासी भी पूछी जा सकती है कि इसकी धन्रासी क्या होगी आगे बढ़ते हैं उत्तर प्रेस में 10 वर्ष में 45 लाख तन कार्बन क्रेडिट संग्रह का लच्ष रखा गया है ये एक बड़ा रखा गया है क्योंकि भारत सरकार ने घोषणा की थी कि 2070 तक भार को कार्बन न्यूट्रल बनाना है कार्बन उदासीन बनाना है यानि हम जीरो कार्बन इमिशन की स्टेज पर आ जाएंगे तो 2070 का लच्ष तै किया गया था अब उसी को सभी राजियों को फालो भी करना है अगर राजी ने सहीओ करेंगे तो केंद्र का करेगा उसमें तो इसी कारण जो है हर साल 35 करोन प्राउधा रोपन का भी लच्ष जो है उत्तरपदेश में चल रहा है आगे बढ़ते हैं 64 साल के बाद उत्तरपदेश बिधान सभा में कई पुराने नीमों को बदला गया तो अभी जो है कुछ ऐसे गैर जरूरी नीम थे पहले इसकी अभी तक लागू है इसमें बहुत सारे ऐसे नीम है जो अनुपियोगी हो गए है अब हम लोग एक एक नीम पर यहां पर चर्चा नहीं कर पाएंगे तो कुछ को समसोधित पी किया था आप जैसे इसमें एक दो जो है मैं हाइलाइट वाली बात आपको बता दूं कि अब त दस तारांकित प्रस्न ही पूछे जाते थे तारांकित प्रस्न आप जानते हैं कि उसमें संबंदित मंत्री को खड़े होके जवाब देना पड़ता है उसको बताना पड़ता है आप इससे बजट सत्स में सतीस महाना जो है जो विदान सबाद जच है उन्होंने बदल दिया अब 20-20 तारंकित प्रसंद तक लिये जाएंगे ताकि अधिक सधिक बिधायक अपने छेत की समस्याओं को उठा सके इसके लावा सदन के अंदर सभी दलों के सदस्यों के जन्मदिन को मनाने की नई परंपरा सुरू की गई है अब जन्मदिन की भी परंपरा सुरू होती है विधायकों को सदन छोड़कर कैंटीन में चाय काफी के लिए न जाना पड़े इसके लिए बिधान सभा मंडप के बाहरी एक लॉबी बनाई जा रही जहांपर वो चाय नास्ता कर सकेंगे इसके लावा भी बहुत सारे नियम है जिनका आम ने यहाँ पर उलेक नहीं किया है उनकी आवशकता भी नहीं है आगे बढ़ते हैं वारानसी बोगी बील के बीच अगले वर सुरू होगी सबसे लंबी क्रूज सेवा क्रूज सेवा जो है बारानसी से बोगी वील के भी सुरू होगी तो ये देश की सबसे लंबी क्रूज सेवा होगी अलाकर भी सुरू नहीं हुई है ये क्रूज सेवा 4000 किलोमेटर से भी लंबा सफ़र तैय करके तथा गंगा, भारत, बंगलादेश, प्रोटोकाल, मार्ग, एवं ब्रंपुत नर्यों से होकर गुजरेगी आगे बढ़ेंगे आनलाइन उपलब होंगे धार्मिक पत्रिका कल्यार के दुरलब कल्यार जो है प्रतिष्ठित धार्मिक पत्रिका माने जाती है जिसमें बहुत सारे आध्यात्मिक लेक और धार्मिक प्रसंग छपते रहते हैं तो बहुत सारे पुराने और प्राचीन दुरलब ऐसे अंक हैं जो अब के लोग नहीं पढ़ सकते हैं तो उसी के लिए बेवस्था की गई है गीता प्रेस की मासिक पत्रिका है ये और 901 प्राचीन और दुललब अंकों को मूल रूप में इंटरनेट पर उपलब्द कराया जाएगा आगे बढ़ते हैं और एक चीज क्योंकि उत्तर प्रेस से जुड़ी है गीता प्रेस 1926 में सुरूई थी कल्यान का प्रकासन ये धान रखियेगा हो सकता है कभी ये आपसे पूछ लिया जाए आगे बढ़ते हैं सर्बसेश 10 राज सहिकारी बैंकों में सामिल हुआ उत्तर प्रेस का कौापरेटिव बैंक तो ये पृत्भारत के 10 जो है सर्बसेश सहिकारी बैंकों की सूची में उत्तरपदेश के cooperative bank सामिल हो गया है नाबाज ने उत्तरपदेश cooperative bank limited को उच स्रेडी में वरगी करित किया है इसका कारण यह है कि bank देश की सबसे 10 राज सहकारी बैंकों में सामिल हो गया है इस bank को देश में 9 इस्थान मिला है तो इसको विसेश करया तकिएगा कि टॉप 10 में तो हई है लेकिन कौन सा इस्थान है नवा इस्थान है अगर पूछा जाएगा तो यही पूछा जाएगा आगे बढ़ते हैं पहली बार महिला सदस्यों के नाम रही उत्तरपदेश बिधानसबा तो अभी जो हाली में सत्र सम अप्त हुआ है विधानसबा का उसमें जो है एक दिन ऐसा गोसित किया गया था विधानसबा Together कि की उस दिन सारा कामकाज सारा संचालन जो है महिला सदस्यों के द्वारा ही विधानसबा में हुआ यह कौन सा दिन था 22 सितंबर 2021 को परदेश की 430 सदस्यों वाली बिधान सभा में महिलाओं के संख्या के 30-47 इस तरह का प्रसने बार पूछा गया था तो पूछा जा सकता है वर्तमान जो बिधान सभा है उसमें 47 महिला सदर से हैं और जो ये 22 सितंबर का कारिकरम था इसमें इसका संचालन बिधायक मंजू सिवाच ने किया था आगे बढ़ बरेली और जौनपूर स्टेडियम में सिंथेटिक रनिक ट्रेंग बनाये जाएंगे जिससे खेलों को बढ़ावा मिल सके और जो एथलीट्स हैं वो इंटरनेशनल क्वालिटी पर अपनी प्रेक्टिस कर सके हैं तो ये खेलों इंडिया खेल विकास कारिकरम के तहट जो है तो ये उपलबजी व यच्चू को मिली है इसको ध्यान से समझ लीजिए कासी विज्ञान संस्थान के विज्ञानियों दोर्य तयार की गई है 45 splits क्या होता है जिसमें अलग से पोसर सामिल होता है फोर्टिफाइड में यसे एक सामान गयों है तो उसमें जो है कार्बोाइडरेट इत्यारी तो होता ही है लेकिन फोर्टिफाइड में जो है पोर्सन युक्त पदार्तों की मातरा बढ़ा दी जाती है तो ये कौन सी किस्म है आपको पूछी जाएगी, कि कौन सी किस्म है, अच्छी किस्म, सबसे अच्छी वब्राइटी गोसित किये, इसका नाम है मालवी ऐट सो रतिस, मालवी चुकि बियच्चू के संस्थापक रहे हैं तो उन्ही को समर्पित करते हुए नाम दिया गया है मालवी 838 ये जो है सबसे ज़्यादा अच्छी फोर्टिफाइड ग्योहू की प्रजाती पूरे देश में गोसित की गई है जो बियच्चू वारणसी ने डेवलप की है ये 120 दिन में तयार होने वाली किस्म है गेहूं की आम किस्मे जिंक की मात्रा 25 से 30 PPM होती है पार्ट्स पर मिलियन होती है लेकिन मालवी जो 38 पर जाती है इसमें ये 41 PPM है यानि ये जिंक की मात्रा इसमें अच्छी खासी है तो कुपोशन वाले जो है जो छेत रहें उनको जो है ये अच्छा रहेगा और खाना भी चाहिए उनकों मरीजों को भी आगे बढ़ते हैं प्रदेश के ग्यारा नगर निकायों को स्वच्च सर्वेच्छन पुरुसकार मिलेगा भी हाली में स्वच्च सर्वेच्छन पुरुसकार 2022 की गोशना हुई है इसमें लखनव, बेटा जिले की है इनको जो है सामिल किया गया है नकायों को स्वच्च सर्वेच्छन पुरुसकार मिलेगा आगे बढ़ते हैं बाल मृत्युदर जिसको हम MMR कहते हैं तो उत्तरपदेश में 5 वरसों तक के बच्चों की मृत्युदर में कमी आई है ये एक अच्छी खबर ह पूछी जा सकती है यहां पर गिरावट आई है तो बेहतर स्वास सेवाय प्रदान करने के चलते हैं नमूना पंजी करण प्रणाली की सांख की रिपोर्ट 2020 में उत्तरपदेश का प्रदरसन सर्वस्रेश्ट है ये पॉइंक याद रखिए गा एक्जाम पॉइंट आप 12 दिन तक के बच्चों की मृत्तधर में दो अंकी कमी आई है और प्रजिनन दर में दसमलो 2% की कमी आई है जो SRS बुल्टेन जारी होता है इसको सैंपल रिष्टी सर्वे कहते हैं उसकी ये रिपोर्ट है उसके अनुसार जो है ये सारे आकड़े है आगे बढ़ते हैं प्र कार्ट दिया जाएगा तो ये आइडेंटिटी कार्ट जो है सभी ट्रांजेंडर्स को दिया जाएगा और ये सुचना लिखे जाने तक मतलब अखवारी भासा आई है 249 ट्रांजेंडरों को ये पहचान पत्र दे दिया गया था अब कम लोगों ने अपलाई किया होगा पावर फेलियर और जो है उसकी वज़े से बिजली जाने की समस्या है उसके लिए बैक अप स्टेशन्स बनाए जाएंगे जो ये इस न्यूस का मतलब यही है कि 10 मेगावाट तक बैटी एनरजी स्टोरेज सिस्टम इस्थापित किये जाएंगे तो फिलाल के राज के 22 ट्र जाने के लिए चुना गया है 10 मेगावाट का एक स्टोरेज सिस्टम लगाने के लिए 60 करोन रुपए का व्याय होगा लेकिन इसमें क्या है इसमें बिजली को स्टोर किया जा सकेगा जैसे हम लोग इन्वर्टर में स्टोर करते हैं घर में उसी तरह से ये पावर सब सेंटर पे ही स्टोरेज हो जाएगा और लाइट जाती है किसी फेलियर की वज़े से तो तुरंट जो है बैक अप से बिजली की सप्लाई सुरू हो जाएगी कुल में लाकिन निर्बाद आपूर्ती के लिए सिस्टम तयार किया गया है आगे बढ़ते हैं अखिल भारती ट्रेड 2022 में उत्तरप्देश को 5 स्टार रेटिंग से नवाजा गया है तो यह 5 स्टार रेटिंग उत्तरप्देश को मिली है पूछा जा सकता है तो हाईली में आईटी आई चातरों के अखिल भारती ट्रेड टेश दोजार बाइस के आजनव उत्तरप्देश को 5 स्टार रेटिंग मिली है और डी जी टी यहनी प्रदिश्टन मेराज कोर से उत्तरप्रदसन करने का पर्था मिस्थान भी मिला है सीर्दर्स अखिल भारती राइं के चातरों में से तीन कहां के हैं उत्तरप्रेश के हैं पुर्मुक सची के नितत में यूपी की टीम को नई दिल्ली में आजित कौसल डीच्छा काईकरम में प्रसंसा प्रमाडपत रियानी एप्रिसियेशन लेटर भी दिया गया है आगे बढ़ते हैं ट्रांसजेंडर्स के लिए और जागरुपता सरकार बढ़ाना चाती को कि ट्रांसजेंडर कहीं न कहीं जो है समाज में बहुती अपेक्छित रहे हैं और एक समाज के हासिये पर ही रहे हैं और इनके बारे में लोगों के मन बहुत सी गलत फैमिया है तो ये गलत फैमिया तभी दूर होंगी जब आप इनके बिसे में सच्चाई जान पाएंगे और इसका काम जो है क्या होगा कि अध्यान के लेविल से जब आप स्कूल में हैं तभी से आप इनके बारे में जानकारी हो इसी को ध्यान में रखने हुए इस लेबस में भी जो है इ ज्वार से सहद का विकल्प विक्सित किया गया अभी तक सहद जो है नैचरली जो है सहद जैसे निकाला जाता है मनमक्यों वाला उस तरह निकाला जाता है लेकिन अब ज्वार से भी सहद बनाए जा सकेगा जो बिलकुल नैचरल सहद की ही तरह होगा और ये विक्सित किया ह राश्टी सरकरा संस्थान यानि National Sugar Institute कहां पर है कानपूर में है कई बार प्रस्न पूछा गया है तो इसने ज्वार के तने से निकले रस्थ से सहद का विकल्प तयार किया है इसके सेवन से लोगों को वही आउस्दिये लाब मिलेंगी जो सहद से मिलते आए हैं अब बिकसित हुए सहर के विकल्प में तक तो क्या-क्या है फ्रक्तोज की मात्रा इसमें कित्ती होगी? 45-48% ग्लुकोज होगा इसमें 39-42% सुख्रोज होगा इसमें 8-10% प्रोटीन होगा 1.9% और इसमें वाटर कंटेंट होगा 22.36% तो फ्रक्टोज, ग्लुकोज और सुक्रोज ये तो आपके सुगर हो गई और इंप्रूब्ट टर्मिलाजी में कहें तो ये क्या कार्बॉइड डेड हो गई बाकि इसमें प्रोटीन और जल होगा तो ये जो है अच्छी खोज है जो आपसे पूछी जा सकती है संस्थान का नाम है रखीएगा कि इसमें ये खोज की है उत्तप्रेस में जैव उर्जा उद्योक का की स्थापना होगी जैव उर्जा यानि बायो इनर्जी इन्रिष्टी की स्थापना होगी इसमें क्या होगा इसका मूल मकसद ये है कि पराली जो किसान जला देते हैं खेतो में उसके लिए कानून बना था कि जो है उनको सजाओ जाओगी जो है जुर्माना होगा खैर वो रिपील कर लिया गया कानून अब उसमें उत्ति सक्ती नहीं रह गई है लेकिन पराली का एक निस्दारण का एक अच्छा विकल्प भी हमारे पास होना चाहिए नहीं तो यह सम कुझा नीती 2022 को मंजूरी दे दी गई है उत्तरपदेश काविनेट ने आप इसमें कई सारी जो है फैसलिटी जी जा रही है इस नीती के तहट कंप्रेश्ट बायो गैस उत्पाधन का प्लांट लगाने पर 75 लाग रुपए प्रतितन की दर से अधिक्तम 20 क्रोंड अब सिष्ट आपूर्ती स्रंखला का विकास करने के लिए एक बायो गैस प्लांट इस्थापित किया जाएगा तो यह सब जो है सुद्धाएं दी जाती है आगे वरते हैं आयाइटी बीच्चू ने एक और जो है भहुत अच्छा काम किया है सराहनी कार्य है वो है कृतिम ह हाथ तयार किया है और यह ऐसा हाथ होगा कि केवल देखने के लिए हाथ ने होगा यह आपके मस्तिस के जो है सिगनल्स के अनुसार कारिभी करेगा यानि यह विक्ति के मस्तिस के आदेसों को सुनकर मानस्पेसियों के स्पंदन से कारिभी कर सकेगा और यह ऐसे काम काम प्र लेकिन ये इसमें sensors लगे होंगे, वो sensors आपके brain से connect हो जाएंगे और brain में जो आप command देंगे उसको फालो कर सकेंगे, इसमें lithium के battery होगी जिसे charge किया जा सकेगा, बहुत सारे इसमें और भी सुविधाये हैं, तो आपको मुझकरू क्रिया तकना कि ये जो है IIT BHU के scientist ने develop किया है आगे बढ़ते हैं, प्रियागराज से सुरू हुआगा स्वच भारत अभियान 2.0, तो स्वच भारत अभियान 2.0 की सुरुआत कहां से होगी, प्रियागराज से होगी, यही सबसे महतपूर्ण है इसमें और ये अभियान 1 अक्टूबर से 31 अक्टूबर तक चलाया आगे बढ़ते हैं, राज योजना आयोग का पुनरगठान अब स्टेट ट्रांस्फार्मेशन कमीशन में, यानि वही जो नीती आयोग हमने इस खबर को भी जो है उपर ले लिया है, तो नीती आयोग उत्तरपनेश स्वयम का बनाएगा, जिस तरह से केंज में नीती हमने भी फैक्ट पीछे भी देखा है, तो जो उत्तरप्रेश में राज जैवी कूर्जा नीती आयोग उसके तहट प्रती एक करोण के टोकन लीज रेंट पर आ रहा है, तक तम तीस वरसों के लिए जमीन उपलब कराए जाएगी, साधी एक करोण, साधी एक एकाई को 20 करो 5G सेवा प्रदान करने वाला पहला एयरपोर्ट है प्रदेश का, तो इस तरह के प्रस्न पहला प्रथम अग्रणी वाले प्रस्न हमें साधा पूछे जाते हैं, तो 5G सेवा प्रदान करने वाला देश का ये पहला एयरपोर्ट है, और इसका जो है सुबारम अभी हुआ है, जब पुरे देश में 5G सेवाओं का सुरुवात की गई है उसके बाद ही यहाँ पर भी इसका 5G सेवा सुरू हो गई है आगे वड़ते हैं आयोध्या में लता मंगेसकर चौक का लोकारपण हुआ लता मंगेसकर जी के सम्मान में जो है अउध्या में एक चौक है उसका लोकारपण किया गया है और काईकरा में प्रधारमंती नरेन मोदी ने वीडियो संदेश देकर अउध्यावासियों को बढ़ाई दी है यह कहाँ पर है राम नगरी में जो नया घाट बंधा चौड़ा है इसी का नाम अब बदल कर लता मंगेसकर चौड़ा कर दिया गया है और इसको बहुत खुबसूरत बनाये गया है गोल चौक है यह और यहाँ पर प्रतीक सुरूप बड़ी सी एक वीड़ा लगाई गई है और यहाँ पर दूसी चीज़ क्या है वीड़ा का संगीत लगातार बजता ही रहेगा तो यह जो है अच्छा हो है अब इस चौक में क्या क्या मतलब खासियत है थोड़ा सा पढ़ लीजे हो सकता कोई अंदर से कोश्चन आ जाए तो लगवग 8 करोन उपए से निर्माड हु होगी वीड़ा के लंबाई यह बहुत महत्पूर्ण है कि यह सबसे बड़ी वीड़ा है 10.8 मीटर और उचाही 12 मीटर है 14 तन बजनी वीड़ा को बनाने में 70 लोग लगे हैं कासा वा स्टेनलेस स्टील के द्वारा एक महिनें बनी है इसको बनाया किसने है पद्पुरुसक बिजेता राम सुतार जिन्होंने स्टेटी आफ लिबर्टी भी बनाई थी तो उनको पद्पुरुसकार भी मिला है राम सुतार ने यह वीड़ा की डिजाइन बनाई है और वीड़ा के साथ साथ अन सास्त्री वाद संगीत भी वाद यंत्र भी यहां पर प्रशित की जाए केन द्वारा संजच्छी तो उन सबसे अधिक लोगप्री दस स्थानों में से है जहां प्रवेश के लिए सुल्क लगता ध्यान लकिएगा यह ससुल्क वाली लिष्ट है मतलब कई ऐसे स्थान है न परेटन जहां पर सुल्क नहीं लगता है तो जहां पर सुल्क लगता है सबसे ज़्यादा परेटक जो है ताजमहल में गए हैं 21-22 में आकड़ों के अंसार 21-22 में ताजमहल को देखने 32.9 लाख घरेलू परेटक सामिल रहे हैं आगे बढ़ते हैं उतर जह से ब्यापार और क्रसी सेक्टर में निवेश करेगा अर्जेंटीना तो बस यही आपको धियान लगतना की कौन सा देख निवेश करेगा अर्जेंटीना करेगा किस सेक्टर में करेगा यह भी आपसे पूछा जा सकता है तो व्यापार और क्रसी सेक्टर में यह निवेश करेगा आगे बढ़ते हैं उतर प्रेश पुलिस की अपनी फाइनेसियलिजियन्स जिससे जो है जो financial crime होते हैं वित्ती अपराद होते हैं उनकी जाज को और प्रभावी बनाया जा सके आगे बढ़ेंगे खेल गत्विदियों को प्रोसाहन देने के लिए सरकार कुछ नई चीज़ें सुरू की हैं तो राश्टी खेल के खिलाडियों को पुरुसकार रासी अब होने 20 खेलों में बढ़ाया था तो आठ खेल भी बढ़ गए तो इस तरह से जो है यूपी में खेलों की भी ग्रोथ की करने का प्रयास हो रहा है एक और महत्पूर्ण जो है फैक्ट है जो आप से एक्जाम में पूछा जा सकता है सरवाधिक फिल्म अनकूल राज की स्रेड में उत्रप्रेश को पहला पुरुस्कार प्राप्त हुआ है अभी 68 नेशनल फिल्म फेस्टिगल यानि राश्टिया प्रूहैppers हो मनाया गया था उसमें जो है सरवाधिक फिल्म अनकूल राज की स्रेडी में उत्रप्रेश को पहला इस्थान मिला है जो आपको याद रख उत्तबरेस के सभी गाओं को भी 5G network सेवा से जोड़ा जाएगा यह decision जो है अभी लिया गया है कैसे जुणेंगे जो हर गाओं में ग्राम सच्वाले बनाएंगे वहीं से जो है 245 प्रकार की सेवाएं जो है दी जारी ग्रामीनों को तो वहीं से इसकी सुरुवात कियेगी और फाइब जी की हाइश्पीड से इनक्यू प्लब्डिता में अब तेजी आएगी आगे बढ़ेंगे उत्तबरेस है तीन राज्यों से साजहा किया पी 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 मॉडल कौन कौन से राज्य है जिन से जो है उत्तबरेस अपना ये मॉडल साजहा किया है बिहाज, श्टिस लखनव आगरा एक्सप्रेस वे, पुर्वांचल एक्सप्रेस वे, बुंदेल खंड एक्सप्रेस वे, बलिया लिंक एक्सप्रेस वे तथा उत्तबरेस का जो अब सबसे बड़ा जो है जो देश का सबसे बड़ा एक्सप्रेस वे कहलाएगा आगे चलके वो बनेगा गंग है उसके अनसार जो है SCHT की जमीन केवल SCHT को ही ट्रांसफर होती थी विशेश परसितियों में आने जाट के लोग भी ले सकते थे लेकिन अब कहीं कहीं ऐसी समस्यां फस जाती है कि वहाँ पर जो है उद्योग के लिए बहुत अनकूल दसाएं हैं ऐसे में अगर वो जमीन किसी SCHT काटेगरी के विक्ति की है तो नहीं दी जा सकती थी तो अब ये कानून में चेंज कर दिया गया है जो उत्तरपरेश की और जोगित निवेस्वेम रोजगार को साहन नीती 2022 है उसके अंतरगत जो है ये जमीन में बेची जा सकेगी और उसके लिए ये प्राविधान उसमें कर दिया गया है इस टाम सुल्क में भी छूट दी जाएगी बुंदेल खान और पुरवांचल में 100% की छूट मिलेगी मद्यानचल और परस्चिमानचल में 75% मिलेगी गौतम बुद्ध और गाजियाबाद में 50% मिलेगी तो ये सब जो है की जा रही है बुंदेल खान और पुरवांचल में नई और द्योगिग नीती में जादा जोड़ दिया गया है जो नई उद्योग नीती आई है जो जिसका आमने डिसकसन किया तीछे जो है यहाँ पर कई तरह की सबसिडी दी जा रही है जिससे जादा से जादा इंदुस्ट्रियल ग्रोथ जादा से जादा एफडियाई और निवेस जो है बुंदेल खंड और पूर्वांचल की तरफ जाए क्योंकि यह दो जो है उत्रपदेश के काफी पिछडे छेत्रों में पहले गिने जाते थे आगे बढ़ते हैं इसी के तहर जो यह चार सेक्टर में इसी नीत का ही यह पार्ट है बहुत बड़ी नीती है तो चार सेक्टर में उद्योमियों को बाटा जाएगा बहुत ज़्यादा इसके बारे में जानने की आउशकता नहीं कौन-कौन से उद्योग स्थापित होंगे सब इसमें आएगा अब एक महत्पूर जो है आपको जानकारी यहाँ पर ज़्यादा जरूरी है प्रदेश के क्रसी विभाग ने प्रतिबंधित कीट नासकों की सूची जारी की थी अब उनके बिकल्प जारी किये हैं कि अगर हमने जिन कीट नासकों को प्रतिबंधित किया उसके इस्थान पर हम क्या यूज कर सके हैं तो तीस जिलों में प्रतिबंधित किया गया था, जो धान प्रधान है, कोई यह जादा तो धान की खेती में यूज किया जा रहे थे, प्रतिबंधित रसायन या पेस्टिसाइड या कीट नासक ये लिखे हुए हैं, इनके बिकल्प यहां दिये हुए हैं कि इनके इस्थान पर अब किसका प्रयोकी आया सकता है, और ये किस रोग के लिए यूज होते थे, वो जो है यहां लिखे हुए हैं, तो आप रोग को यार रख सकते हैं, क्योंकि कभी-कभी फस्पाद आप रोगों पूछे जाते हैं, वो ऐसे बहुत ज़्यादा जरूरी ऐसा नहीं है, इस ये जो है प्रमुक चार सहरों को जोड़ेगा, कौन से बनारस लखनव, आज़मगड़ा और मव की आर्थी गत्मिदियों को मजबूत देने के लिए इसका प्लान तयार किया जा रहा है, मतलब बनेगा गाजीपुर से बलिया तक लेकिन यहां से इसकी कनेकृटी वहां तक कि हम यहां पर बात कर रहे हैं, उसकी डेट सरकार ने टै कर दी है, यह डेट है, यह आप से पूछी जा सकती है, 10 से 12 फरवरी, जो अभी हम लोगों ने कमेटी वाला पढ़ा था, कि 9 कमेटी यां, 9 समीतियां बनाई गई है, वो इसी समीट के आज़ेन के लिए बनाई गई हैं, 10, 11 और 12 फरवरी 2023 को यह किया जाएगा, अगला हमारा जो करेंट अफेर्स का महत्पूर्ण पॉइंट है, वो है स्वच सरवेच्छन 2022, स्वच सरवेच्छन 2022 की रिपोर्ट जारी हुई है, वैसे तो उसमें से राश्टी यह बिसे भी हैं, जैसे इन दोर को जो है, सिर तो केंज सरकार की जो जारी की गई है, सरवेच्छन की रिपोर्ट उसमें स्वच सहरों में गाजियाबाद को 12 फरवा इस्थान मिला है, मेरट को 15 हुआ, प्रियागराज को 16 हुआ, लकनो को 17 हुआ, बनारस को 21 फरवा और आगरा को 23 फरवा इस्थान मिला है, 16 लाग सेधि कावादी वाले गाजियाबाद को 3 स्टार रेटिंग भी दी गई है, और ODF प्लस गोसित किया गया है, ODF प्लस प्लस का मतलब 2 प्लस है यहाँ पर, ODF प्लस प्लस ठीक है, पूछा जा सकता है, क्योंकि गाजियाबाद अगर देखें, तो उत्तर प्रेस का सबसे स्थ जो है गाजियाबाद को माल लिया जाएगा उस काटेगरी में, नोईडा को 10 लाग तक की आबादी वाले काटेगरी में, वोकि इसमें जनसंख्या के आधार पर काटेगरी है, 5 लाग, 10 लाग, 15 लाग, इस तरह से 20 लाग की आबादी, तो 10 लाग तक की आबादी वाले स्रेडी मे नोईडा को देश में पांच भी राइंक मिली है ये भी आपसे पूछा जा सकता है हलांकि नोईडा एकपाईदान नीचे उतरा है पहले टाउप 5 में जगे बरकाइब था फिर नोईडा देश में अपनी स्रेडी में नमबर 5 पे रहा नोईडा देश में सभी सहरों में नंबर 11, सभी सहरों में नंबर 11 और यूपीम नंबर 1 पर रहा नोईडा को बेस्ट सेल्फ सस्टेनेबल सिटी का अवार्ड भी मिला है तो कई सारी कटेग्रीज में इसका अलग-अलग है इसको ध्यान से देख लिजेगा एक से दस लाग तकी आवादी वाले सहरों में उत्तरपदेश के का अलिगण 29 नंबर पर है सहारन पूर 40 नंबर पर है मतुरा बुरंदा वन 49 और अध्या 120 नंबर पर है एक लाग से अधिक आवादी की स्रेडी में हरिदवार जो है गंगा के किनारiritual सबसे स्वच सहर माना गया है लिकिन ये उत्तरांचल का है इसके बाद यूपी का आता है 128 नंबर पर और उसके बाद जो है तीसरे नंबर पर रिशिकेस है एक लाग से कमावादी वाले गंगा के किनारे सारे बसों में बिजनौर पहले इस्थान पर रहा ये ध्यान लखिएगा एक लाग से कमावादी और एक लाग से अधिक में जो है 12 असी दूसरे इस्थान पर रहा इसके बाद कन्योज और गड़ मुक्तेश्वर का ध्यान लखिएगा तो जो भी चीजे फैक्ट लिखिएगा याद करिएगा उसको कैटेगरी जरूर से मेंसन कर दीजेगा नहीं आप कन्फियूज हो जाएंगे सौ रुपए उत्तरपदेश सरकार ने धान पर मस्पी बढ़ा दी है और ये एक रेट के धान का मूल लेहब दोजार साथ रुपए प्रतिकुंटल तथा सामाने का दोजार चालिस रुपए प्रतिकुंटल टै कर दिया है इसको ध्यान लखना पड़ेगा आपको और इस बार धान खरीत का लच्छ है वो 73 लाख टन धान खरीत का लच्छ सीजन 22 ते इसके लिए रखा गया है आगे वरते हैं आगे उत्तरपदेश अब जो है वेलनेस टूरिज्म का अर्थ क्या होता है कि यहां पर लोग इलाज कराने आए मतलब मेडिकल टूरिज्म जो ह 29 वेलनेस सेंटर बनाए जाएंगे यहां पर सारी फैसलिटी होगी कोई इलाज कराने आएगा तो उसको प्राचींची किस्ता पद्दती और योग सेवाओं का लाब मिलेगा परेटन विभागदारा उसको होटल और रिजार्ट मिलेगा इसके लिए सरकार जो है पूरा जो हा गया था बाकि वहां रेल्वे स्टेशन का नाम जिले मदल का नाम सापूर बदल चुका था तो फैजले पर बहुत होना बाद आफरेवानी परिशत सारशिट में यहां नौनबट से लागा यहां गर्दे जो ही जान नाम और का नाम ऑर मFAजाभाद से हटाकर बदल हैं आगे बढ़ेंगे उत्रपदेश लोग तथा निजी संपत्ति छाती संसोधन विधेग 2022 जो है पारित किया गया है इस कानून में क्या है कि डंगों में अगर किसी की मौत होती है तो उनके आस्रितों को नियूंतम 5 लाख रुपए मुआबजे का भुक्तान किया जाएगा दि आगे बढ़ेंगे दुसकर्म वा पॉक्सो एक्ट के मामले में अब अगरिम जमानत नहीं मिलेगी उसके लिए उत्तवरेश विधान मंडल द्वारा दंड प्रक्रिया सहिंता यानि उत्तवरेश संसोधन वियरेग 2022 पारित किया गया इसके अंतरगत दुसकर्म का मामला हो या पॉक्सो एट यानि बच्चों से यौन अपराद के मामले हो उसमें अब आरोपित को अगरिम जमानत नहीं मिलेगी आगे बढ़ते हैं एक्सप्रेसवे के किनारे SME क्लेश्टर बनाया जाएंगे यानि सूच में लगू मध्यों के जो है क्लेश्टर जो है एक्सप्रे क्लेश्टर के दाहरे में ये बनाये जाएंगे आगे बढ़ते हैं रसायन खरीट पर गन्ना किसानों को अनुदान भी उत्रप्रेस में दिया जाएगा अभी 750 रुपए दिया जा रहा था अब जो है 900 रुपए की सबसीडी दी जाएगी प्रती हेक्टेयर के अमसार तो इस उनको एक प्रमार पत्र बनाने पे 5 रुपए पारिस्रमिक रूप में दिया जाएगा दो से दो सत्रा तक की रेजिस्टर्यों का डिजितिली करण भी अब किया जाएगा। राज सरकार वस 2002 से लेकर 2017 तकी सभी रजिस्ट्रियों का डिजिटिली करण कराने जा रही है आगे बढ़ते हैं नियू पेंसन स्कीम नई पेंसन स्कीम जिसका जो है करमचारी बहुत ज़्यादा बिरोध भी कर रहे हैं कुछ लोग समर्थन में हैं लेकिन अधिकांस लोग इ बिना कोई अत्रिक्त खर्चा किये यानि बिना किसी अत्रिक्त कटावती के पेंसन मिलती इसमें आपको कटावती भी कराने परती है अलाकि सरकार भी अपना अंदान देती है तो इसमें जो है कितने करमचारी परन्जिक्रत हैं 5,49,604 जिनके पर्मानेंट रिटायर अकाउ हो चुके हैं इसमें सब बताया गया है कि क्या क्या फाइनेंसियल उसमें जो है हुआ है तो बहुत जागा इंपॉर्टेंट इसमें नहीं है और न्यू पेंसन इसकी में करमचारीयों को 9,45% रिटर्न मिल ला है लेकिन ये सब बजार जोखिमों के अधीन भी है ये भी ध्य जान दखिएगा तो बित्रो इस तरह से हमने सितंबर का पूरा करंट अफेर्स अच्छे से कवर करने का प्रयास किया है वीडियो को रिवाइस करके जरूर एक दो बार देखिएगा क्योंकि केवल अगर आप वीडियो ही रिवाइस करने दो बार तो सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट ऐसे ही आद हो जाएंगे तो आज के लिए इता ही फिर मिलेंगे नमस्कार धन्यवाद